मुद्दो की बात किया है लेकिन मुद्दो को लेकर कि अपकी बार चुनाब में उतर रहे है लेकि हमारा बड़ा सपस्ट ये मानना है कि दक्षणी दिल्ली लोकसभा शेत्र में बुनियादी सुविधाएं बिजली पानी सीवर की सुविधाओं से दक्षणी दिल्ली की जनता को बंचित रखा गया बाचपा कॉंग्रेस के निताओ द्वारा वो सारी बुनियादी सुविधाएं पिछले चार साल में अर्विन केजरिवाल जी ने दी है 90 प्रतिशत इलाका जहां पानी नहीं आता था पाइपलाइन के जरिये वहां अर्विन केजरिवाल जी ने पानी देने का काम किया है घरगर बिजली के दाम आदे की हैं बिजली पहुंचाई है सडक सीवर नाली बनवाई है और अब इसी विकास को मैं आगे ले जाने का प्रयास करूँगा हर कच्ची कॉलनी को पका करूँगा अगर सातो सीटे अर्विन केजरिवाल जी की आम आदमी पार्टी जीतती है तो दिल्ली को दो साल के अंदर हम पून राज्य का दर्जा दिलाएंगे और दिल्ली अगर पून राज्य बनेगी तो महिला सुरक्षा इतनी दुरुस्त हो जाएगी कि रात को ग्यारा बजे क्योंना हमारी माताएं बहने घर के बार निकलें किसी गुंडे मावाली के आकात नहीं होगी कि उनको छेड़ दे हर विक्ती को दिल्ली के हर युवाग को रोजगार मिलेगी हर कच्ची कॉलनी को पक्का करेंगे और दिल्ली में जो एक विकास थमसा गया था भाचपा के कारेकाल में, कॉंग्रेस के कारेकाल में जिसको पिछले चार साल में अर्विन केजरिवाल जी ने आगे बढ़ा है सीवर की लाइन डलवाना चाहते हैं, बसे खरीदना चाहते हैं, मेट्रो की लाइन बढ़ाना चाहते हैं, हर चीज में भाशपा के 7 साइज से नों ने चिटी हनलिक लिक लिक कर विरोध किया। ना डराने दूंगा. जो इस मानसिक्ता का है, अराजक्ता जैसी मानसिक्ता का, वो चंद मुसल्मान है, जो उन लोगों को शरंड देता, अगरवादियों को, और अगरवादियों के खिलाप अगरवादियों के खिलाप अगरवादियों के खिलाप अगरवादियों के खिलाप अगरवादियों के और वहां वहां से चुनाव लड़ रहा हूं विजू आपने डिसिजन कब लिया यह मैदान में पूरने का और कि लोगों ने मेरे को बलाए कि लोगों को रोजगार में लोगों को रोटी मिले लोगों को अच्छा खाना मिले अच्छा रहने को मिले यह मेरा बदलाव का एक मेरा मेरी जो पर्सलोगों चीजे हैं भी जोगों को जो एक पाइब आपने ड़ी को में लोगों चीजे हैं